Parmarth Niketan ऋषिकेश, हिमालय की उपत्यकाएँ, उत्तुंग शिखर और माँ गंगा की गोद में बैठकर आज मुझे हिमालय दिवस के अवसर पर आप सबका अभिनंदन करने का अवसर मिल रहा है। हिमालय दिवस के अवसर पर आज केवल हिमालय चिंतन ही नहीं हो रहा, बल्कि हिमालय सा व्यक्तित्व रखने वाले व्यक्तित्व भी, महापुरुष भी आज इस पैनल में विद्यमान हैं। इस समृद्ध पैनल को देखकर मुझे कहने का मन होता है कि आप वो लोग हैं जिन्होंने देश को एक नई दिशा प्रदान की है और नई ऊर्जा प्रदान की है। लोग कहते हैं बदलता है ज़माना अक्सर, लेकिन हमारे मोदी जी वो हैं जो ज़माने को बदल देते हैं। हमारा ये देश का सौभाग्य है कि हमारे पास यशस्वी, तपस्वी, ओजस्वी और कर्मयोगी प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी के सशक्त नेतृत्व में पूरे विश्व को एक नई ऊर्जा और दिशा मिली है और एक नए सवेरे की शुरुआत हुई है। मुझे पूर्ण आत्मविश्वास है कि देश केवल आत्मनिर्भर ही नहीं बल्कि अध्यात्म निर्भर भी बनेगा। हमारे राष्ट्र द्वारा मिलकर बढ़ाया गया हर कदम एक विलक्षण परिवर्तनकारी होगा। किसी राष्ट्र की अमूर्त संस्कृति उस राष्ट्र की वो निधि है जिससे वो राष्ट्र समृद्ध बनता है। देवात्मा हिमालय हमारे राष्ट्र की उन अमूर्त संस्कृतियों में, निधियों में से एक है जिसने भारत को गौरवान्वित किया है, भारत का मान बढ़ाया है। ये हमारी आध्यात्मिक चेतना का दिव्य स्रोत है। हिमालय से हमारी उन्नति है, प्रगति है, पूर्णता है। यही हमारी संस्कृति की आधारशिला भी है। हिमालय हमें केवल जीवन ही नहीं देता, बल्कि हिमालय जैसा जीवन जीने का हौसला भी देता है। हिमालय दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखलाओं में से एक है। दुनिया के आठ देशों में हिमालय का साम्राज्य है। उत्तर भारत की अधिकांश नदियां हिमालय से ही निकलती हैं। नो हिमालय नो गंगा, हिमालय है तो गंगा है। मुझे याद है जब मैं अमेरिका में भारत का स्वतंत्रता दिवस मनाया जा रहा था, कैलिफोर्निया में यूसीएलए में दस हजार विख्यात लोग वहां पर आमंत्रित थे। आदरणीय आध्यात्मिक गुरु श्री रविशंकर जी और मैं दोनों आमंत्रित थे। वो तो नहीं पहुंच पाए, लेकिन मुझे पहुंचने का अवसर मिला और मैंने वहां कहा, हम उस देश के वासी हैं जिस देश में गंगा बहती है तो सबकी आंखों में आंसू बह रहे थे। सच बात तो ये है, उनका तन विदेश में है लेकिन मन उनका स्वदेश में आज भी है, आज भी स्वदेश में है। गंगा हमारे देश का सौभाग्य है और हमारे प्रदेश का सौभाग्य कि हमारी इस धरती से निकलती है जहां हमने जन्म लिया है, जो दिव्यता और भव्यता का संगम है, वो है अपना प्यारा हिमालय। बर्फ की सफेद चादरों से ढके हिमालय की गोद में भारत की आत्मा बसती है। वो हमारी हिमालय हमारी प्राणवायु का स्रोत ही नहीं, बल्कि भारत की बड़ी आबादी की प्यास भी बुझाता है ये हमारा हिमालय। इसलिए हिमालय को पृथ्वी का जल मीनार भी कहा जाता है। यदि हिमालय ना होता तो गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र और सिंधु नदी भी ना होती। और आज जो हम हरे भरे भारत को देख रहे हैं, वो शायद सहारा की मरुभूमि की तरह होता। लेकिन हमें ये भी ध्यान रखना है कि मानवीय गतिविधियों और औद्योगिक क्रांति के कारण तेजी से बढ़ता ग्लोबल वार्मिंग समस्या के कारण सिकुड़ते ग्लेशियर, बढ़ता तापमान, बदलता मानसून, पानी की कमी, पहाड़ों पर हो रहा जलवायु परिवर्तन हम तो रोज देख रहे हैं। भूमि क्षरण, प्राकृतिक संपदाओं के अत्यधिक दोहन के कारण प्राकृतिक आपदाओं का खतरा और भी बढ़ता चला जा रहा है, जो हमारे वर्तमान और भविष्य दोनों के लिए खतरनाक है। इसलिए एक बात हमें याद रखनी होगी कि नो ग्लेशियर नो गंगा। मैंने तो मानसरोवर में भी देखा है। मानसरोवर की धरती पर पंद्रह हजार, सोलह हजार, सत्रह हजार फुट की ऊंचाई पर हमें तीन आश्रम बनाने का अवसर मिला है। चीन ने परमिशन दी और वहाँ तीन आश्रम बने और वहाँ पर पिघलते ग्लेशियर को भी मैंने देखा है, उन नदियों के भंडारों को भी देखा है, जलेशियर के भंडारों को भी देखा है। लेकिन आज चिंता का विषय है कि वहाँ भी ये समस्या आ रही है। इसलिए हमें याद रखना होगा, हिमालय स्वस्थ तो भारत मस्त। हिमालय को जीवित रखना है तो पहाड़ों पर पड़ी बंजर भूमि पर वृक्षारोपण करना होगा। हिमालय को हमें पुनः जड़ी बूटियों से सजाना होगा। हिमालय की दाल, दलहन और पहाड़ी कोदो, अपना मंडुआ और ये सारी जितनी चीज़ें, उन पहाड़ी उत्पादों को बढ़ावा देना होगा। उत्तराखंड के व्यंजन और उत्पाद बच्चों में व्याप्त कुपोषण की समस्या से भी निजात दिला सकते हैं। समस्या चाहे तन की हो या मन की, सबका समाधान है हिमालय। हिमालय क्षेत्र को हमें ऑक्सीजन बैंक के रूप में प्रसारित करना होगा, प्रचारित करना होगा और वैसा ही बनाना होगा। शांति का भंडार है हिमालय। पीस टूरिज्म, ऑक्सीजन टूरिज्म, योग और ध्यान टूरिज्म की तरह हमें इसे आगे लाना होगा, जिससे केवल तन ही नहीं बल्कि मन भी स्वस्थ रहेगा। तन स्वस्थ और मन मस्त रखने की ताकत रखता है अपना हिमालय। हिमालय के प्राकृतिक सौंदर्य एवं सांस्कृतिक विरासत को संजोकर हमें रखना होगा, क्योंकि हिमालय भारत का स्विट्जरलैंड भी है और स्पिरिचुअल लैंड भी है। दोनों का संगम है हमारा हिमालय। दिव्यता और भव्यता का संगम है हमारा हिमालय। आइए इसे सहेज कर रखें। जय हिमालय, जय भारत। धन्यवाद।